हेलो दोस्तों, आपका अपने चैनल कंप्यूटर बाबा में स्वागत है, जहां पे बज चुके हैं दिन के 10 और ये समय क्या है, ये समय है आपके अपने कंप्यूटर बाबा से Short Trick सीखने का। तो जल्दी से क्या करना है मेरे दोस्तों, जो जो ज्वाइन होते जा रहे हैं तो क्या करें, वो जल्दी से लाइक कर दें और भैया लाइक करें जल्दी से और अपने दोस्तों को शेयर करें कि सबको बता दे कि 10 बजे बाबा जी आते हैं और Short Trick ज़बरदस्त लेके आते हैं। और जो चैनल पे नए हैं उनको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो आज की Short Trick क्या है वो आपने थंबनेल में देख लिया है। आज की Short Trick क्या है, हम लोग सम इफ का यूज करके, बड़े से बड़ा कोई भी कैलकुलेशन होगा उसको चुटकियों में क्या कर देंगे, सॉल्व कर देंगे। चुटकियों में क्या कर देंगे, सॉल्व कर देंगे। हम लोग ने सम पढ़ा था तो सम से क्या करता था, वो खाली ऐड करता था। अब हम चाहते हैं वो ऐड क्या करता था, पूरा सेल या पूरी शीट आपकी क्या कर देता था, ऐड कर देता था। अब हम चाहते हैं कि विशाल के नाम का ही वो क्या करे, ऐड करे। हम चाहते हैं रोहित के नाम का ही वो ऐड करे। तो वहां पे हम लोग किस फॉर्मूले का यूज करेंगे, सम इफ फॉर्मूले का यूज करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सपोज जैसे हमने क्या किया, यहां पे लिखा is equal to sum, is equal to sum लिख दिया। उसके बाद हमने ब्रैकेट लगाया और हमने क्या किया, इस शीट को सेलेक्ट कर लिया, इस एक्सेल को क्या कर लिया, सेलेक्ट कर लिया और इंटर कर दिया। तो इसका जो टोटल आया वो आया 12,000, कितना आया, 1,29,767, ठीक है, 1,29,776 इसका टोटल आया। अब हम चाह रहे हैं कि इसमें विशाल का कितना है, रोहित का कितना है, राकेश का कितना है, अंकित का कितना है। मतलब क्या है, ये समझ लो भैया सैलरी है। मतलब विशाल को 15,000 एक बार दिया गया, 16,400 एक बार दिया गया, विशाल को 12,000 इतना दिया, रोहित को इतना ही मिला, विशाल राकेश को इतना मिला, शुभम को दो बार मिला। तो हम चाह रहे हैं कि विशाल को कितना मिला, ठीक है, अंकित और राकेश को कितना मिला, अंकित को कितना मिला, शुभम को कितना मिला, और कौन है भैया, अंकित विशाल जो भी है, नाम जो भी लिए हैं, इनको कितना कितने रुपए मिला, उसको हमको क्या करना है, अलग अलग बात बताना है। तो हमने क्या किया भैया, इसका देखो फॉर्मूला क्या होगा, हमने लिखा is equal to, क्या करे दे रहे हैं, जूम करे दे रहे हैं, एक बार जूम कर देंगे तो आप देख सकते हो, क्या कर सकते हो, देख सकते हो। देखो भैया बहुत ज्यादा जूम हो गया, इतना कर लेते हैं, is equal to sum if, Is equal to sum if लिखा और ब्रैकेट लगाया। ब्रैकेट लगाने के बाद हमने इस सेल को पूरा सिलेक्ट कर लिया। उसने क्या बोला है, रेंज। उसने क्या बोला है, रेंज। रेंज क्या होनी चाहिए, जो नाम हो गया, ठीक है। फिर हमने लगा दिया कॉमा। कॉमा के बाद बोला है क्राइटेरिया क्या है, तो भैया हमारा क्या है, विशाल का निकालना है, तो is equal to विशाल लिख दिया। Is equal to क्या लिख दिया, सॉरी is equal to बोले, कॉमा लगा के डबल इन्वर्टेड कॉमा में क्या लिख दिया, विशाल लिख दिया, और यहाँ पे इसको डबल इन्वर्टेड कॉमा से क्लोज कर दिया। उसके बाद हमने कॉमा लगाया, कॉमा लगाने के बाद फिर बोला सम रेंज, मतलब जो सम करना है उसकी रेंज बताइए। तो हमने क्या किया, इसको सम जो करनी थी इसकी रेंज लिख दी और हमने क्या कर दिया, इंटर कर दिया। तो ये भैया विशाल का आ गया। ये क्या आ गया, विशाल का पैसा बता दिया उसने कितना है। तो फॉर्मूला देख लो भैया क्या लिखा था हमने, formula is equal to sum if bracket क्या था, रेंज। रेंज का मतलब क्या है, जो भी नाम की लिस्ट होगी, ठीक है, जो भी रेंज देना है। उसके बाद क्राइटेरिया मतलब यहाँ पे कंडीशन जो लगेगी, ठीक है, और उसके बाद कॉमा लगाने के बाद उसके बाद सम रेंज, मतलब जो हमको क्या करना है, जोड़ना है, और ब्रैकेट को क्लोज कर देना है। ये हमारा क्या था, फॉर्मूला था, ठीक है। तो ये भैया हम इसको अलग से भी जोड़ लें, अलग से भी जोड़ लो भैया, नहीं तो भी कहोगे सर ने तो क्या गलत बता दिया। देखो एक बार 1500 पाए हैं, 15,000 पाए हैं, एक बार विशाल कितना पाए हैं, 16 7 8 9, और एक बार विशाल कितना पाए हैं, 12 3। अभी जाना नहीं भैया, Short Trick कंप्लीट नहीं हुई, अभी जाना नहीं, Short Trick कंप्लीट नहीं हुई है। तो हमने क्या लिखा है, is equal to sum bracket लगा के और इसको हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो देखो भैया दोनों का क्या आ गया, सेम टू सेम आ गया। अब देखो एक चीज और, अब हम यहाँ पे क्या है, इसने तो विशाल का बताया, मतलब हर बार हमको क्या है, नाम बदलना पड़ रहा है, तो नाम बदलना पड़ रहा है तो भैया इसमें तो मेहनत है, इसमें तो मेहनत है, तो इस मेहनत को भी मैंने क्या कर दिया, कम कर दिया। चलो भैया कैसे, चलो इसको क्लोज कर दिया। अब देखना, is equal to sum if, is equal to sum if bracket लगाएंगे, ब्रैकेट लगाने के बाद रेंज दे दिया हमने, रेंज दे दिया, रेंज के बाद कॉमा लगा दिया। कॉमा लगाने के बाद जो क्राइटेरिया था उसमें हमने क्या किया, एक ब्लैंक सेल ले लिया, एक क्या ले लिया, ब्लैंक सेल ले लिया। उसके बाद हमने कॉमा लगा दिया, उसके बाद हमने क्या किया, सम रेंज, तो हमने क्या किया, इस सम रेंज को लिया और इंटर कर दिया। अभी आप देख रहे हो जीरो आ रहा है, अभी आप क्या देख रहे हो, जीरो आ रहा है। तो जो सेल हमने सिलेक्ट की थी उसमें हम नाम लिख देंगे और वो क्या हो जाएगा, उसका एडिशन बता देगा, उसका क्या बता देगा, एडिशन बता देगा। अब हमने विशाल की जगह क्या लिख दिया, रोहित, तो उसने क्या बता दिया, रोहित का पैसा बता दिया। अब हमने यहां पे लिख दिया शुभम, तो उसने क्या कर दिया, शुभम का पैसा बता दिया। तो भैया एक तरीके से ये क्या हो गया, हमको यहाँ पे जो भी नाम डाल रहे हैं उसका वो अमाउंट, उसका वो टोटल करके दे दे रहा है। अब देखो भैया कितनी तेजी से दे दे रहा है, ठीक है। जैसे सपोज आप कोई बनिया के यहाँ से सामान लाए और उसको एक सामान 2-3 बार लिया गया है मंथ में, ठीक है, तो आप बोलोगे मंथ में ये कितनी बार लिया गया है, इसमें कितना रुपए गया है, तो वहां पे इसको क्या कर सकते हो, जोड़ के बता सकते हो। और एक कंडीशन देख लो भैया, एक कंडीशन और क्या है, हमने क्या किया, इस सेल को हमने ब्लैंक किया, ठीक है, अभी तो यहां नाम नहीं है, तो हमने क्या किया, इस सेल को सिलेक्ट कर लिया, इस सेल को सिलेक्ट किया, मतलब जो भी यहाँ पे जो नाम है उनको हम यहाँ पे किस में ले आएंगे, ड्रॉप डाउन में ले आएंगे। किस में ले आएंगे, ड्रॉप डाउन में ले आएंगे, ड्रॉप डाउन में ले आएंगे। ड्रॉप डाउन का मतलब क्या है, ये सीक्वेंस में आ जाएगा, एक बटन होगा जिसपे क्लिक करेंगे वो पूरी लिस्ट आ जाएगी, लिस्ट में ले आएंगे, ठीक है। चलिए इस सेल को हमने सिलेक्ट किया और हम कहाँ गए, डेटा में गए। कहाँ गए, डेटा में गए। डेटा में जाने के बाद कहाँ गए, डेटा वैलिडेशन में गए। डेटा वैलिडेशन में जाने के बाद यहाँ पे जहाँ पे अलाउ लिखा है यहाँ पे हम क्या करेंगे, लिस्ट कर देंगे। क्या कर देंगे, लिस्ट कर देंगे। और यहाँ पे जहाँ पे सोर्स लिखा है इस सोर्स पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और पूरी इस शीट को सिलेक्ट कर लेंगे, जो नाम वाली शीट है उसको क्या कर लेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे और इस पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या कर देंगे, ओके कर देंगे। क्या कर देंगे, ओके कर देंगे। अब देखोगे भैया तो यहाँ पे क्या आ गया, नाम की लिस्ट आ गया। अब जो भी नाम आप डालोगे, विशाल डाला विशाल आ गया, अंकित डाला अंकित आ गया, शुभम डाला तो शुभम आ गया, रोहित डाला तो रोहित आ गया। भैया देखा कितनी मस्त ट्रिक थी आज की। ये छोटी छोटी ट्रिक आपको क्या बना देगी, एक्सेल का एक्सपर्ट बना देगी। क्या बना देगी, एक्सेल का एक्सपर्ट बना देगी। ये बहुत जगह आपको जहां पे भी ऑफलाइन कोचिंग करोगे वहां पे ये सब चीजें बताई नहीं जाती हैं, बहुत कम जगह बताई जाएंगी, ज्यादा जगह बताई नहीं जाती हैं। ऐसे ही ऊपर से क्या कर देते हैं, कुछ शीट बता देते हैं, कुछ फॉर्मूला बता के कह देते हैं एक्सेल आपका खत्म। नहीं भैया, एक्सेल में बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें हैं, तो एक्सेल को जरूर सीखो, ठीक है। कहीं ये ट्रिक आपको पसंद आई है मेरे दोस्त तो लाइक तो बनता है, एक बार लाइक तो बनता है अपने कंप्यूटर बाबा के लिए। और जल्दी से क्या करना है, अपने दोस्तों तक शेयर भी कर दो और सबको बता दो कि ये Short Trick, ये आपकी जो फॉर्मूला है ये आपके बहुत ही काम आने वाला है। और भैया जो चैनल पे नए थे उनको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। और ज्वाइन कर सकते हो मुझे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल क्या है मेरा, टेलीग्राम चैनल हमारा क्या है, @computer बाबा, इस पे आप ज्वाइन कर लो। यहाँ पे आपको हर क्लास की PDF, software और बहुत सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे जो भी आपके एग्जाम में आने वाले हों, चाहे वो CITS का हो जाए, चाहे दिल्ली पुलिस हो जाए, चाहे यूपी पुलिस हो जाए, चाहे SSC हो, चाहे आपका बैंक हो। ठीक है, तो एक जगह पे एक सॉल्यूशन आपको मिल रहा है। तो भैया लाइक करके जाइएगा। चलिए अब हम लोग कितने बजे मिलेंगे? अब हम लोग मिलेंगे 12 बजे। और 12 बजे कहाँ क्या चल रहा है? 12 बजे भी एक्सेल की क्लास चल रही है। क्या चल रही है? एक्सेल की क्लास चल रही है। तो हमने कल कहाँ तक पढ़ा दिया था? कल हमने होम में यहां तक आपको अलाइनमेंट तक पढ़ा दिया था। तो आज हम लोग नंबर, स्टाइल, सेल और एडिटिंग को पढ़ेंगे। तो आप लोग सब लोग 12 बजे क्लास को ज्वाइन करना ना भूलें। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।